ओम गं गणपतये नमः। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है दीप्ति और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ गणेश चतुर्थी की स्थापना कैसे करें घर पर। तो संपूर्ण पूजा विधि मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, पूरा वीडियो ज़रूर देख लीजिएगा और अगर आपको अच्छा लगे तो इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये जो पूजा करनी है ये करनी है सात तारीख को। गणेश चतुर्थी के दिन सुबह सुबह आप स्वच्छ वस्त्र पहनकर नहा धोकर तैयार हो जाएं। अपने ऊपर गंगा जल ज़रूर छिड़क लें। जहां आपको ये पूजा करना है वहां चौक पूर कर पटा बिछा लें। कोई ऐसी जगह चुनें जहां पर बार बार किसी का आना जाना ना हो, क्योंकि ये भगवान हमें एक बार स्थापित करते हैं तो फिर दस दिन तक हमें इनको नहीं लाना होता है। बहुत सारे जगह कई लोग एक दिन के, डेढ़ दिन के, सवा दिन के, तीन दिन के, पाँच दिन के और दस दिन के रखते हैं। कुछ भी आप रखें, लेकिन पूजा विधि यही होगी। इसी तरीके से आपको स्थापना करना है। तो देखिए, मैंने एक पीला वस्त्र बिछाया है, उसके ऊपर एक लाल वस्त्र बिछाया है। आप पीला या लाल कोई भी बिछा सकते हैं। ऊपर से एक पटा बिछाया है। थोड़ा सा डेकोरेशन, थोड़ी सी तैयारी आप पहले से करके रख लें और फिर अपने गणपति जो आप लेकर आए हैं उन पर थोड़ा सा गंगा जल छिड़कें। फिर उनको आपको जहाँ पर स्थापित करना है उसके ऊपर एक पटा बिछाएं, उसके ऊपर एक और आप वस्त्र बिछाएं, कोई नया वस्त्र ही बिछाइएगा, आसन बिछाइएगा। फिर भगवान को स्थापित कर कर हम गणपति जी से हाथ जोड़कर प्रार्थना करेंगे, हे गणपति जी, मैं आपको दस दिन के लिए अपने घर पर विराजमान कर रही हूँ, आप कृपा हमेशा बनाए रखिए और अगर हमसे कोई भूल हो, हो जाए तो उसे माफ़ कीजिए। देखिए, सबसे पहले हम गणपति जी को यहाँ पर विराजमान कर लेंगे। गणपति जी के सीधे हाथ पर आपको यहाँ कलश की स्थापना करना है। इस पूजा में स्थापना करने का विशेष महत्व है, इसीलिए कलश की स्थापना अवश्य रूप से कीजिएगा। तो जो भी आप कलश लें, पीतल का, तांबे का, कोई भी ले सकते हैं। उसके नीचे अष्टदल कमल अक्षत से हम बना लेंगे और यहाँ पर अपने कलश को स्थापित कर देंगे। इसमें थोड़ा सा गंगा जल ज़रूर मिला लें पानी के साथ। और उसके साथ ही आपको इसमें डालना है दूबा, एक हल्दी की गांठ, एक सुपारी, एक सिक्का और कुछ अक्षत और थोड़े से पुष्प। ये सभी चीज़ें डाल लीजिएगा जल के अंदर और इसको बिल्कुल भी आप कलश को नहीं हटाना है दस दिन तक। जितने भी दिन अगर आप अपने भगवान को रखने वाले हैं उतने दिन तक आप इनको बिल्कुल भी हिलाइएगा मत। फिर इसके ऊपर आपको यहाँ आम के पत्ते लगाने हैं। यहाँ पर मैं सात आम के पत्ते ले रही हूँ, आप पाँच भी ले सकते हैं। अगर आपको आम के पत्ते ना मिले तो अशोक के पत्ते भी ले सकते हैं। उसको आप टीक लीजिएगा, सजा लीजिएगा और उसके बाद आपको एक पानी वाला नारियल लेना है। पानी वाला नारियल ही लीजिएगा। जब भी आप दुकान पर इसको लेने जाएं तो थोड़ा सा इसको हिलाकर देख लीजिएगा कि पानी हिल रहा है कि नहीं, पानी बज रहा है कि नहीं। तो उसके बाद देखिए, मैंने यहाँ पर एक मौली कलावा बांध दिया है, उसके ऊपर एक मैंने लाल चुनरी भी बांधी है, लाल कपड़ा बांध रहे हैं।
आप चाहें तो सिर्फ कलावा भी बांध सकते हैं। तो जो नारियल आपको रखना है ध्यान रखिएगा, अगर आप खड़ा नारियल रख रहे हैं तो उसका मुख ऊपर की तरफ होगा, अगर अपनी तरफ रख रहे हैं, सीधा रख रहे हैं, तो उसका जो मुख है वो आपकी तरफ, साधक की तरफ होगा, तो जो पूजा कर रहे हैं उनकी तरफ होगा। फिर देखिए भगवान के सामने ही आपको रिद्धि माँ और सिद्धि माँ की स्थापना जरूर करनी है। अगर आपकी मूर्ति के साथ ही है वो तो कोई बात नहीं, लेकिन अलग नहीं है तो यहाँ पर आपको अलग से थोड़ा सा अक्षत का आसन देकर सुपारी में मौली कलावा बांधकर उनको स्थापित कर लेना है। अब हम सभी भगवानों का आवाहन करने के साथ ही साथ यहाँ पर दीपक को भी प्रज्वलित कर लेंगे। दीपक जलाने के बाद ही हमारी जो पूजा है वो शुरू होगी। तो मैं यहाँ घी की बाती का दीपक जला रही हूँ, आप चाहें तो तिल के तिल की बाती भी जला सकते हैं। अगर आप 10 दिन के लिए जला रहे हैं अखंड दीपक तो आपको बड़ा दीपक चाहिए होगा। अगर आप सुबह शाम की पूजा करने के लिए जला रहे हैं तो आपको छोटा दीपक भी चल जाएगा। तो सुबह शाम की आप आरती जब करें तो उसमें आरती भी आपको बहुत ही सच्चे दिल से करनी है और जो भोग है वो भी दोनों टाइम नया भोग ही लगाना है, ध्यान रखिएगा। इसके बाद देखिए हमने यहाँ पर अपने दीपक को प्रज्वलित कर लिया है। इसके बाद हम अपने भगवानों को थोड़ा सा यहाँ पवित्र करेंगे। पहले हम गंगा जल से उनका भाव रूपी स्नान कराएंगे। मैं यहाँ दूबा से स्नान करा रही हूँ। आप भगवान के मंत्र बोलते रहें, ओम गंग गणपतये नमः, श्री सिद्धि विनायक नमो नमः, अष्ट विनायक नमो नमः, गणपति बप्पा मोरया। जो भी आपको गणेश जी के मंत्र आते हैं वो आप बोलते रहें। कुछ नहीं आता तो ओम गंग गणपतये नमः तो आप बोलते रहिए। और यहाँ पर आप भगवान को प्रथम यहाँ मैंने जल से स्नान कराया है, फिर कच्चे दूध से स्नान कराया है। फिर इसके बाद आप भगवान को, अपने कलश को, दीपक को सभी जगह पर आप चंदन से, रोली से तिलक लगा लीजिए। अगर आपके भगवान जो मंदिर में रखे हैं वो आप यहाँ रखना चाहें तो यहाँ भी रख सकते हैं। उनका भी आप पंचामृत से स्नान कराएं और फिर उनको यहाँ पर स्थापित कर लीजिएगा, जिससे कि साथ में उनकी भी पूजा यहाँ पर होती जाएगी। उसके देखिए मैंने अक्षत अर्पित कर दिए हैं। अक्षत जो भी आप लें वो टूटे हुए नहीं होने चाहिए, साबुत लेना है, ध्यान रखिएगा। सभी जगह हम अक्षत अर्पित कर देंगे। इसके बाद आपको पुष्प अर्पित करना है तो मैं यहाँ माला लेकर आई तो माला अर्पित कर देंगे। आप यहाँ कोई चुनरी या फिर भगवान के लिए कुछ भी उड़ाने के लिए लेकर आए हों तो वो भी आप यहाँ पर उड़ा सकते हैं। आपको ये पूरी पूजा सामग्री जो जो मैंने इस्तेमाल की वो मैं अलग से एक वीडियो डाल दूंगी तो उसमें आपको मिल जाएगी। तो माता सिद्धि और माता रिद्धि के लिए हम लाल पुष्प अर्पित करेंगे, दीपक को भी पुष्प अर्पित करेंगे, कलश को भी हमने पूज कर पुष्प अर्पित कर दिया है। इसके बाद आपको यहाँ पर उनको भोग प्रसाद अर्पित करना है। आप यहाँ पर उनका जो डेकोरेशन है, जो कि सजावट करना चाहते हैं वो एक दिन पहले भी कर सकते हैं, नहीं तो आप उस दिन भी कर सकते हैं क्योंकि उस दिन बहुत ज़्यादा भागम भाग रहती है, इसलिए आप चाहें तो एक दिन पहले भी सजावट कर कर रख सकते हैं। तो पूरे ढोल नगाड़ों के साथ भगवान का, हमारे गणपति जी का स्वागत कीजिए। और हम उनके सर्वप्रिय, उनकी सबसे प्रिय चीज़ है दूबा, तो दूबा भी उनको अर्पित कर देंगे। और यहाँ पर आपको पान भी ज़रूर अर्पित करना है। मुख शुद्धि के लिए ऐसा पान हमारा चढ़ाया जाता है हमारे यहाँ पर। तो दो इलायची, दो लौंग, इसमें बताशा भी आप रख सकते हैं और एक सुपारी आप रख कर उनको अर्पित कीजिए और बहुत ही प्रेम से उनको हर एक भोग लगाइए जो कि उनकी बहुत प्रिय चीज़ें होती हैं, जैसे लड्डू, मोदक, ये सभी चीज़ें आप उनको भोग में लगा सकते हैं। और केले का प्रसाद ज़रूर लगाइएगा, उनको बहुत प्रिय होता है। तो यहाँ पर देखिए मैं मोदक का भी प्रसाद लगा रही हूँ और मैं लड्डू का भी प्रसाद लगा रही हूँ। और इसका देखिए आपको अलग से भगवान के साथ साइड में रखना है मूंगफली और गुड़। आप इसको नारियल में भी रख सकते हैं, पर अगर नारियल नहीं है सूखा वाला तो आप किसी भी कटोरी में यहाँ पर रख सकते हैं। छोटी छोटी सी जो आती हैं हमारी मूंगफलियाँ और एक गुड़ का टुकड़ा आपको भगवान के पास रखे रहने देना है दस दिन तक, इसको नहीं हटाइएगा, जिससे कि भगवान को बीच में कभी भी भूख लगती है हमारे गणपति जी को, तो वो ये जो भोग है उसको स्वीकार कर सकते हैं। उनके पास ही इसको रखे रहने दें, दस दिन तक आपको इसको नहीं हटाना है। अब देखिए हमने भगवान को जनेऊ भी अर्पित कर दिया है, जनेऊ कलावा अर्पित कीजिए, जो भी मौसमी आपके पास फल हो वो अर्पित कर दीजिए। मैं ये सेब और केले के प्रसाद लगा रही हूँ। केले का प्रसाद ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि ऐसे कहा जाता है ना कि हाथी को भी केला बहुत पसंद है। उसी तरह गणपति जी भी एक स्वरूप हैं उन्हीं का, तो उनको भी केले बहुत पसंद है। थोड़े से मेवे का प्रसाद भी लगा दीजिए। और देखिए यहाँ पर ये सभी चीज़ें आपको भोग लगा देना है और आपको थोड़ा सा जल भगवान के पीने के लिए ज़रूर रखना है। उसके बाद आपको आरती करना है। आप चाहें तो हवन भी कर सकते हैं, कपूर से भी आरती कर सकते हैं, या फिर जो दीपक जल रहा है इससे भी कर सकते हैं। फिर अगर आपके पास कोई भी किताब हो गणेश जी की, जैसे मेरे पास ये गणेश जी का है सहस्त्र नाम, तो वो भी आप यहीं बैठकर उनका पाठ कर सकते हैं। भगवान को इत्र लगा दीजिए, सुगंधित माहौल कर दीजिए, धूप दीप नैवेद्य आपको चढ़ाना है। और यहाँ पर देखिए छोटा सा टिफ़िन है मेरे पास, तो ये टिफ़िन में बाद में मैं रख दूँगी, क्योंकि जब हम गुड़ को खुला रखते हैं तो पिघल जाता है, तो उसको आप टिफ़िन में भी रख सकते हैं भगवान के पास में। फिर इसके बाद हम सभी चीज़ों से भगवान को अच्छे तरीके से सजा लेंगे, संवार लेंगे और जो भगवान का भोग है उसमें एक एक दूबा ज़रूर आप डाल दें, जिससे भगवान बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। उनको वो भोग बहुत अति प्रिय हो जाता है जिस भी भोग में दूबा होती है। तो हम दूबा अर्पित कर देंगे। अब हम आरती गा लेंगे भगवान की, बहुत ही प्रेम से हमारे गणपति जी की हम आरती गाएंगे। तो हमने दीपक को हम उठा लेंगे और जो हमारे गण देवता जी हैं उनको भी उठा लेंगे। आप चाहें तो यहाँ शंख भी बजा सकते हैं। अब देखिए हम आरती गा लेंगे। जो भी आपको आरती गा आती हो तो वो गा सकते हैं। वैसे सबसे सरल आरती होती है, जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा, एक दंत दयावंत चार भुजाधारी, मस्तक सिंदूर सोहे मूस की सवारी, अंधन को आँख देत कोड़िन को काया, बांझन को पुत्र देत निर्धन को माया। जय गणेश जय गणेश जय गणेश देवा, माता जाकी पार्वती पिता महादेवा।
बोलो गणपति बप्पा की जय। तो बस इसी तरीके से आपको उसके पूरे अंतरे गा लेना है। मैंने सिर्फ दो ही गाए हैं अभी। इसका देखिए सही भगवानों को हम आरती दे देंगे और पूरी समस्त पूजा का हम आचमन कर लेंगे। कुछ दक्षिणा ज़रूर निकाल कर रख दें, इससे अगर आपकी पूजा में कुछ कमी होती है तो वो पूरी हो जाती है। अब हम जो आरती है वो ले लेंगे। समस्त परिवार को आरती ज़रूर दें, भोग ज़रूर दें और पूजा के बाद ये जो भोग है आप उसको उठा लीजिएगा। फूल वगैरह चढ़े रहने दीजिएगा। शाम को जब आप आरती करेंगे तब आप इसको हटा सकते हैं फूलों को और नए फूल उनको चढ़ा सकते हैं, नया प्रसाद चढ़ा सकते हैं और फिर आरती कीजिएगा। तो चलिए आज का ये वीडियो मैं यहीं साथ करती हूँ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, न्यू है मेरे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। गणपति बप्पा मोरया।